तो आगया है आज हमारा आखरी बोनस एपिसोड, अब जो अगला एपिसोड आप शुक्रवार को सुनेंगे वो होगा हमारा हन्रेट्थ स्पेशल एपिसोड जी हाँ, और उस स्पेशल एपिसोड की जहलक आप सुनेंगे आज के एपिसोड में, तो कहिए किया आप तैयार है आप सुन रहे हैं कहानी जानी अन्जानी पियूश अगर्वाल के साथ चलिए आज की कहानी का सफर शुरू करते हैं नमस्कार दोस्तों कैसा रग रहा है आपको ये बोनस कहानियों का सिलसला भई मैंने तो कहा था कि हमारे क्राउड फंडिंग कैम्पेइन को अगर आपका प्यार इसी तरह मिलता रहा तो हम आपके लिए कहानियों के सौगात लाते रहेंगे तो भई हमने हमारा वादा पूरा किया अब आप भी कीजिए अपना वादा पूरा अगर अभी तक आपने हमारे क्राउड फंडिंग कैम्पेइन में अपना योगदान नहीं दिया है तो आज ही पियूशगरवाल.com पर जाएं और सपोर्ट दशो लिंक पर क्लिक करें आपकी योगदान से हम सौ एपिसोड के बाद और पचास कहानिया और पचास एपिसोड आप तक लेकर आएंगे तो इसके लिए आपके योगदान, आपके सहारे की बहुत-बहुत जरुवत है तो जहां भी आप है, जितना भी आप देना चाहे, अपने मंद से दीजिए और अपना योगदान कीजिए तो चलिए बढ़ते हैं आज के बोनस कहानी की और हमारे पिछले सभी बोनस कहानियों के तरह ये भी एक बहुती छोटी सी और प्यारी सी कहानी है जिसे लिखा है अम्रीश त्रिपाथी जी ने ये पेशे से सौफ़वेर में काम करते हैं लेकिन इनका दिल हिंदी लेखन के लिए धड़कता है कानपूर यूपी से हैं और बैंगलोर पोईटरी सर्कल में काफी एक्टिव है इनका रुझान हिंदी साहिते की तरफ है और जब तब ये कोशिश करते रहते हैं कि कैसे उसमें अपना योगदान करे तो आज की छोटी सी ननी सी प्यारी सी कहानी उनकी कलम से और हाँ कहानी के बाद रुकिएगा जरूर क्यूकि आपको मिलेगी जलक हमारे शुक्रवार के स्पेशल एपिसोड की क्या होने वाला है उस एपिसोड में अगर आप भी सोच रहे हैं तो बने रहिए और सुनते रहिए सिगरेट अम्रीश त्रिपाठी और किसे इंप्रेस करना है जो हर समय सिगरेट पीते रहते हो रिया ने खीज के अमित से कहा और किसे मतलब तुम इंप्रेस हो गई हो क्या हाँ हो गई और जो न हुई तो क्या अब गांजा मारोगे रिया और खिच चुकी थी अमित ने सिगरेट फेकी कदमों से उसे पीसते हुए बोला वक्त आ गया है मैं तुम्हे प्यार करता हूं रिया की आखे बड़ी सी हो गई थोड़ी अचंबे में थोड़ी गुस्से में फिर दुपट्टा सही करते हुए बोली और अच्छा तरीका नहीं मिल रहा था प्य रिया और अमित एक ही सोसाइटी में रहते थे और अलग-अलग कंपनी में काम करते थे किसी कॉमन फ्रेंड के थूँ वो दोनों मिले थे और तब से काफी अच्छे दोस्त बन गए थे एक ही सोसाइटी में रहने से हर वीकेंड में साथ ही घूमना हो चला था धीरे धीरे द दोनों लोगों को अपने अपने घर बताना क्यूंकि अल्रेडी दोनों के घरों से शादी को लेकर काफी प्रेशर था दोनों मेरट से थे और दोनों ने अपने घर वालों को मिलाने की सोची दिवाली करीब थी सो इससे अच्छा मौका नहीं था अब दोनों ने मुंबई स उसे दिल्ली साथ में फ्लाइट ली और फिर दिल्ली से मेरड तक एक ही ट्रेन में साथ साथ टिकेट कराए। स्टेशन पे रिया के पापा उसे लेने आये थे और रिया के साथ एक लड़के को उतरते देख के पहले ही उनकी भौवे तन गई। पापा, ये अमित है, मुंबई में मेरे ही सुसाइटी में रहता है, इसका घर भी यहाँ है, तो हमने इस बार साथ में ही आने का प्लैन बना लिया। अमित ने उसके पिता के पैर छुए, पिता जी ने भी अंचाही मुस्कान के साथ आशिरवाद दिया। पापा, अमित दिवाली के दिन हमारे घर आएगा खाने पे। रिया चहक के बुली, पिता जी ने कोई जवाब नहीं दिया, और सर हिला के हामी भरते हुए घर चलने का संकेत दिया। अमित भी बैग उठा कर अपनी रास्ते चल पड़ा। रास्ते में टैक्सी में रिया के पिता ने कौन बनेगा रिया का पती शुरू कर दिया। पूरा नाम क्या है उसका, कितना कमा लेता है, तुम्हारा ज्यादा मिलना जुलना है क्या उससे। रिया ने भी मामले को ना खीचते हुए सीधे उतर दिया। अमित सिंग नाम है उसका, और हम दोनों प्यार करते हैं एक दुसरे से, दिवाली के दिन वो अपनी फैमली को लेके शादी की बात करने ही आ रहा है। ये सुनके रिया के पिता आग बबुला हो उठे। सिंग, ठाकुर है वो, रिया हम ब्रामिन है, ठाकुरों के घर शादी नहीं कराएंगे तुम्हारी। दरसल रिया के पिता जी को दिकट ठाकुर और ब्रामिन से उतनी नहीं थी, जितना कि रिया ने खुदी लड़का ढूंड लिया उससे थी। पापा, आप किस जमाने की बात कर रहे हैं, ये सब चीजे अब पुरानी हो चुकी है, दो लोग आपस में खुश रहे, वो ज्यादा जरूरी है। अमित के पिता सरकारी नौकरी में थे, लेकिन मौडन खैलात को खुब अपनाते थे, वो ये जातपाद से उपर उठके सोचते थे, उन्होंने रिया के पिता से बात शुरू करी। आप सही बोल रहे हैं भाई साब, हम भी यही मानते हैं। मामला अपने हाथ से निकलता देख, रिया के पापा ने चुपपी तोड़ी। मुझे अमित से अकेले में कुछ बात करनी है, हम दोनों जरा ठहल के आते हैं। यह कहते वे वो बाहर क्यों चल पड़े, उनके पीछे पीछे अमित भी चल पड़ा। बाहर गार्डेन में पहुँचकर उन्होंने अमित से बोला। सिगरेट पीते हो। हाँ अंकल, कभी-कभी। जलाओ फिर। सिगरेट के कश के उपर भावी दामाद और भावी ससुर की एक काफी अजीब सी मीटिंग हो रही थी। अमित की जेब में गोल्फ लेक का डबबा पड़ा था। उसने दो सिगरेट जलाई और एक अपने ससुर जी को थमाई। कबसे पीते हो और दारू, दारू भी पीते हो। कॉलेज टाइम से अंकल, ड्रिंक कभी-कभी कर लेता हूँ, महिने में एक आध बार। शर्म नहीं आ रही है बताने में। मेरी बेटी का हाथ मांगने आये हो, मेरे साथ सिगरेट पी रहे हो, और ये भी बता रहे हो कि दारू भी पीते हो। अब अंकल, मैं जैसा हूँ, वैसा हूँ, फाल्तु में जूट बोलना मुझे पसंद नहीं। आपकी बेटी से प्यार करता हूँ, और उसे हमेशा खुश रखूँगा, उसे भी मेरा सिगरेट पीना नहीं पसंद, छोड़ने की कोशिश कर रहा हूँ, और महीने में एक बार दारू तो मेरे हिसाब से नॉर्मल है, आपका भी बिजनेस है, महीना क्या, आपके सरकल में तो हफते में एक बार चलती ही होगी, अमित से ऐसे साव सीधे उत्तर की उमीद ना थी मिश्राजी को, लेकिन उसकी इमानदारी ने उन्हें काफी इंप्रेस कर लिया, वापस आके उन्होंने अमित के पिता से बोला, सेंग सहाब, फिर न्यू यर के आसपास की कोई डेट वाइनल करते हैं, रिया के चेहरे पे खुशी के साथ क्वेश्चिन मार्क बन गया, जो पापा दो दिन से उससे सीधे मूँ बाद भी नहीं कर रहे थे, उनसे अमित ने दस मिनिट में ऐसा क्या बोल दिया, कि वो तयार हो गए, पापा से पूछने की तो उसमें हिम्मत नह अगले दिन अमित के साथ ही कॉफी में मिलने का प्लान बना, तुमने ऐसा क्या समझा दिया पापा को, कि वो जट से तयार हो गए, परसो तक तो मुझसे बाद भी नहीं कर रहे थे, अमित ने मुस्कुरा के सिगरेट जलाई, इस वजह से, क्या मतलब, रिया का शून्य पुड़ा भी ले जाता है, सीधे सीधे बताओ यार, मेरी समझ में नहीं आरा कुछ, आरे कुछ खास नहीं, तुम्हारे पिताजी मुझे परक रहे थे, और तुम तो जानती हो कि मुझसे जूट बोला नहीं जाता, हमने साथ में सिगरेट पी, उन्होंने कुछ सवाल पू अब मैं समझा, वो इतने में ही इंप्रेस हो गए, कि वो जो काम इतने सालों से अपनी फैमली से छुपा कर कर रहे थे, उनका दामाद उनकी बेटी से बिना छुपाए करता है, और छोडने की भी कोशिश कर रहा है, ऐसा शायद पहली बार ही हुआ होगा, दिल को जलाने व सब कुछ तो दुए में उड़ी जा रहा है, फिर इनसान को खुशी क्या मिल रही है इसमें, शायद दिल के थोड़ा हलका हो जाने में। भई एक बात का ध्यान रखे कि इस कहानी के जरीए हम स्मोकिंग को प्रोमोट नहीं कर रहे हैं, इस कहानी को बतोर एक कहानी की रूप में ही लीजिए, हमें जरूर बताए कि आपको कहानी सुनकर कैसा लगा, हमारी कोशिश हमेशा रहती है कि आप तक यूँ ही कुछ अलग कुछ हट की कहानिया लाते रहें, तो चलिए, अब आपका इंतजार हुआ खतम, बात करते हैं हमारे 100 अपिसोड की, इस बार कहानी जानी अंजानी के इस स्पेशल अपिसोड में हम करने वाले हैं कुछ बहुत ही अलग, हम कुछ ऐसा करने वाले हैं जो अभी तक हमने किसी भी एपिसोड में नहीं किया, हम ला रहे हैं आपके लिए एक रेडियो प्ले, जी हाँ, एक ऐसा ओडियो एक्सपीरियंस, जिसमें आप कहानी सिर्फ मेरे आवाज में ही नहीं, बलकि मेरे साथ और कई कलाकारों के आवाज में सुनेंगे, और बतौर उनके किरदार के साथ जुड़ पाएंगे, और साथ ये कहानी होगी एक थ्रिलर, चलिए सुनिए एक जलक इस कहानी की घबराईये मत ऐसा नहीं है कि मैं आपकी बात का विश्वास करती हूँ ओ, लेकिन वो सब सच है हाँ, हाँ, हो गही वैसे आपने कहा था कि इस दुनिया के किसी कोने में कोई इनसान मर जाएगा क्या मतलब था आपका? बिल्कुल वही, जो आपने कहा कोई भी हो सकता है हम सिर्फ ये ग्यारंटी देते हैं कि आप उन्हें पहचानती नहीं है और हाँ, अवश्य, आपको उन्हें मरते हुए नहीं देखना पड़ेगा और मुझे 50 लाग रुपए मिलेंगे सत प्रतिशत ये तो पागलपन है अब जैसा है, यही है क्या मैं आपको बटन दुबारा भिजवा दूँ? हर्गिस नहीं तो कैसी लगी आपको जलक? होना आप भी excited हमारे 100 अपिसोड के लिए इस special अपिसोड की और जानकारी के लिए साथ ही इस रेडियो प्ले की कलाकारों से मिलने के लिए हमारे फेस्बुक और इंस्टाग्राम चैनल पर जाए और हाँ, फ्राइडे को हमारे सत जरूर जुडिएगा आप सबका इंतजार रहेगा तो स्वस्त रहिए, अपना ध्यान रखिए और मुस्कुराते रहिए